सुप्रेंस इस वीडियो में हम तंदूर के बारे में कुछ महत्पूर्ण जानकारी जानेंगे जैसे कि बनाने के लिए चिक्नी मिट्टी यूज में लाए जाती χreya दोस्तों तंदूर के इतियास के बारे में जान लेते हैं तंदूर की उत्पती कहान से होई है दोस्तो वहीं तंदुर का उपयोग केवल भारतिय उपमाहदीब तक ही सिमित नहीं है बलकि पच्चिम और मध्येश्या में भी लोग तंदुर का इस्तिमाल करते हैं तंदुर के ओसेश प्राचिन मिस्र और मैसोपोटामिया की सभ्यताओं में भी पाए गए हैं दोस्तो ऐसा कहा जाता है कि आदुनी तंदुर को भारत में मुगलो द्वारा लाया गया था बाद में मुगल साथ सक जागिर के सासनकाल में स्वाय तंदुर का विश्कार हुआ था ऐसा कहा जाता है कि यात्रा करते वक्षुवाय तंदुर को रश्यू के एक समूर द्वारा ले जाया जाता था दोस्तों यदि हम सिक धर्म के संस्तापक गुरु नानक देव जी का जिक्र नहीं करेंगे तो तंदुर का इत्यास अधूरा रहेगा इसकी द्वारा तंदुर के उप्योग में बढ़ावा दिया गया था इन्होंने जातिकत बादाओं को दूर करने और लोगों में समानता को बढ़ावा देने के लिए अपने पडोस में साजा चुला बनाने का आगरे किया था साजा चुला की इस अधारना नन्ने के वल चातिया और वक्र की बादाओं को दूर करने में मदद की बलकि महिलाओं के लिए एक बैठा केंदर का निर्मार कर दिया दोस्तो अगर तंदूर की इत्यास के बारे में बात की जाए तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने आपको कुछ इंपोटेंट बाते आपके साथ शेयर किये दोस्तो अगर वीडियो पसंद आ रहे तो लाइक जरूर करें दोस्तो आई जानते हैं तंदूर कितने परकार के होते हैं दोस्तो अभी मार्केट में तीन परकार के तंदूर अवेलबल है चारकोल तंदूर गैस तंदूर और इलेक्ट्रिक तंदूर दोस्तों भी जानते हैं वो सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछा जगा है तंदूर का temperature कितना होता है दोस्तों सबसे ज़्यादा पूछ सबसे जाने वाला सवाल है दोस्तों दोस्तों तंदूर का temperature 483 degrees Celsius होता है अगर इसको Fahrenheit बोले तो 900 Fahrenheit रोटी और नान बनाने के लिए तंदूर का टेंपरिचर 300 से 300 डिगरी सेलसियस होना चाहिए और तंदूर में कबाब बनाने के लिए 200 से 200 डिगरी सेलसियस इसका टेंपरिचर होना जरूरी है दोस्तो तो आई जानते हैं तंदूर में क्या-क्या बनाया जा सकता है दोस्तो य पहाड़ी कबाब से सब्सक्राइब लगाइजाते हैं दूस्तिटो वीडियो के एंड में हम एक UnPlan के बारे में जान लेते हैं दोस्तो सबसे पहले है चार कोल जिसे लकड़ी का कोईला भी बोलते हैं दोस्तो इसी से ही तंदुर में आग जलाई जाती दोस्तो दोस्तो जो दूसरा है वह है स्क्योर या बारवी की सीख दोस्तो इसी की मदद से हम तंदुर में कबाब से लगात दोस्तो जो तीसरा है वह है ब्रेट बिलो जिसे हम रोटी लगाने की गदी भी बोलते हैं दोस्तो इसी की साहिता से हम तंदुर में रोटी या नान लगाते हैं दोस्तो जो चौथा एकुपमेंट हुए है रोटी नान कटा दोस्तो इसी की मदद से हम रोटी या नान को काटत दोस्तों अगर आप इस पेस्ट को बनाना सीखना चाहते तो दोस्तों मैंने पहले से अपने चैनल पे इस वीडियो को अप्लोड किया हुआ है तो मैं आई बेटन में इसका लिंक दे दूँगा आप जाकर वहाँ देख सकते हैं दोस्तों अगर आप देखना चाहते हो करके जरूर बताए अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर करें और यदि इस चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे दोस्तों मिलता हूं किसी नई वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार अपना ख्याल रखे स्वस्त रहे और मस्त रह कर दो प्लीए